Panjshir has fallen, Panjshir गिर चुका है, Northern Alliance का यहाँ पे अंत हो चुका है। यहाँ पे आप देखोगे Taliban ने ऑफिशियल स्टेटमेंट निकाली है कि इन लोगों ने कब्जा लिया है Panjshir को, आखिरी इलाका जो एक रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था इन Afghanistan टू Taliban, ये अब गिर चुका है। नाउ ये एरिया जो है इसके गिरने के बाद पूरी दुनिया एक्सपेक्ट कर रही थी कि UN कुछ बोलेगा, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस को यहाँ से अमरुल्लाह सालेह ने कई चिट्ठियां लिखी, यूएस को गुहार लगाई कि कुछ यहाँ पे आप करिए, Taliban को रोको, मगर यूनाइटेड नेशंस चुप रहा, USA यहाँ पर चुप रहा। और even though I am an Indian, हमें यहाँ पे एक्सेप्ट करना होगा कि इंडिया भी यहाँ पर बिल्कुल चुप रहा। अजीब बात यहाँ पर देखिए कि इन दी एंड Panjshir के सपोर्ट में कौन सा देश आया जिससे किसी को एक्सपेक्टेशन थी ही नहीं, ईरान। ईरान ने यहाँ पर ओपनली आलोचना करी है Taliban की और Pakistan की भी, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। और ईरान ने यहाँ पर यह कहा है कि जिस तरीके से Panjshir को कब्जाया गया है ये गलत है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वीडियो रिलीज करी है एक्चुअली Taliban ने, Panjshir, जिसको लोग कहते रहे कि कभी किसी ने कब्जाया नहीं है, 1996 से लेकर 2021 तक कोई यहाँ पर प्रॉपरली रूल नहीं कर पाया। इवन दो जब यूएस Afghanistan में था, यूएस की जो फोर्सेस थी वो भी प्रॉपरली Panjshir में आप कह सकते हैं अपने ऑपरेशंस नहीं कर पाती थी जिस तरीके से वो करती रही बाकी Afghanistan में। मगर फाइनली Panjshir हैज़ फॉलन और ये Taliban के लोगों ने यहाँ पर जो अपना झंडा है ये यहाँ पे लहरा दिया है Panjshir में। नाउ ये Taliban कर पाया है Pakistan की हेल्प से। और सैड बात यहाँ पर यह है कि Panjshir के लोग बोलते रहे कि हम यहाँ पे सिर्फ Taliban से नहीं लड़ रहे। अहमद मसूद ने कई बार यहाँ पर ट्वीट करी कि Taliban को पहले ही पता लग जाता है कि Panjshir के लोग कहाँ पे हैं, इनकी लोकेशन क्या है। ऑलमोस्ट इनको सैटेलाइट डेटा कोई प्रोवाइड कर रहा है और लिटरली इनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है कि Panjshir को कैसे कब्जाना है। और फिर इन दी एंड तो यहाँ पर यही पता लगा है कि Panjshir पर Pakistan ने हैवी बॉम्बिंग भी करी है ताकि ये एरिया जल्दी से जल्दी वो कब्जा पाए। तो इसलिए वर्ल्ड मीडिया यहाँ पर यह कह रहा है कि यहाँ पर सिर्फ Taliban की जीत नहीं हुई है, Pakistan ने भी यहाँ पर विक्ट्री हासिल करी है। जो बाइडन ने अपनी पुअर लीडरशिप की वजह से एक बहुत ही बड़ा देश सीधा Pakistan को पकड़ा दिया है। और अब इंडिया के लिए प्रॉब्लम यहाँ पर यही है कि अब Pakistan ने जो फेवर किया है Taliban के लिए, जिस तरीके से इनकी हेल्प करी है Panjshir को कब्जाने में, कोई बड़ी बात नहीं है कि इन द फ्यूचर ये कश्मीर में, इंडिया में और जगह आतंकवाद फैलाने की कोशिश करे Taliban के आतंकवादियों से। तो इन द फ्यूचर मैं आपको ये कहूँगा, इंडिया में हम लोग अभी भी रियलाइज नहीं कर पा रहे कि Taliban में जो हुआ है इसका कितना बड़ा इंपैक्ट हम पे होगा। There will be some very difficult days ahead. Now even though यहाँ पर जो भी हुआ है इसका इंपैक्ट भारत पे इवेंचुअली होगा ही। इंडिया यहाँ पर बिल्कुल चुप है, मगर ईरान एक।